Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। मित्रों, रीट शिक्षक भर्ती 2020 हेतु गणित विज्ञान की शिक्षण विधियों का पार्ट नंबर 4 आज आपके लिए लेकर आया हूं। शानदार महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो Level 1 के लिए और Level 2 के लिए दोनों के लिए समान रूप से उपयोगी है। Level 1 में देखो सभी के लिए उपयोगी है और Level 2 में जो गणित और विज्ञान वाले हैं उनके लिए उपयोगी है। साथ में कुछ क्वेश्चन जो सामाजिक में भी चलते हैं वो भी मतलब कॉमन क्वेश्चन है, वो भी सामाजिक वाले हल कर सकते हैं। तो साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन एक बात सभी को बता दूं कि जो हर संडे मेगा टेस्ट होता था वो इस संडे नहीं हो पाएगा साथियों, अगले संडे आपके मेगा टेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ए, मुझे थोड़ा बीच में काम आ गया था तो टाइपिंग नहीं कर पाया, तो इसी वजह से टेस्ट नहीं हो पाया आपका। तो अगले संडे आप बिल्कुल तैयार रहिएगा, बना रहा हूँ मैं बिल्कुल टेस्ट, आपका टेस्ट हो जाएगा अगले संडे को। आपका प्रथम प्रश्न आता है साथियों, निम्न में से कक्षा में गणित शिक्षण के उद्देश्यों की सटीक विशेषता नहीं है। प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कुछ प्रश्न मैंने पिछले पेपरों से लिए हैं और कुछ प्रश्न बिल्कुल नए लगेंगे आपको। तो निम्न में से कक्षा में गणित शिक्षण के उद्देश्यों की सटीक विशेषता कौन सी नहीं है? कि ये जीवन से संबंधित होने चाहिए, ये व्यवहारिक पदों में होने चाहिए, ये परीक्षण योग्य होने चाहिए या विशिष्ट होने चाहिए। साथियों राइट आंसर इसका बताना है। देखिए चारों ऑप्शन बहुत ही अच्छे हैं यहाँ पर, तो राइट आंसर बताइए आपको कौन सा आंसर आपको लगता है कि जो इसमें सही रहेगा, बताइए राइट आंसर। साथियों इसमें बोनस दिया गया था रीट के एग्जाम में इस प्रश्न में, लेकिन आपकी फर्स्ट चॉइस यह होनी चाहिए चौथा विकल्प विशिष्ट होने चाहिए, ये आपकी फर्स्ट चॉइस होना चाहिए। वैसे चारों ही आंसर सही है साथियों, लेकिन फिर भी आपका चौथा विकल्प जो है वो फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए। बाकी ये तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं उद्देश्यों के अंतर्गत, इसलिए आपका यहाँ पर चौथा विकल्प पहले सही है, फिर तीसरा सही है, फिर दूसरा सही है और फिर प्रथम सही है। तो इस प्रकार से उद्देश्यों से संबंधित विशेषता नहीं है पूछे तब इस क्रम में है, और पूछे कि उद्देश्यों से संबंधित सटीक विशेषता है तो सबसे पहले आपका आंसर होना चाहिए जो जीवन से संबंधित हो। इस प्रकार आप प्रश्नों के आंसर दिया करो। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 2, यदि एक छात्र अलग अलग परीक्षकों से गणित के परीक्षण में 80 में से बयालीस अंक प्राप्त करता है, तब यह परीक्षण की निम्न में से कौन सी विशेषता है? कि कोई छात्र है जिसकी कॉपी अलग अलग जो टीचर है वो चेक कर रहे हैं और कौन से कौन से सब्जेक्ट की कॉपी है वो गणित सब्जेक्ट की, और सभी उसे कितने नंबर दे रहे हैं 80 में से बयालीस। तो वो कौन सी विशेषता है परीक्षण की? वस्तुनिष्ठता, वैधता, विश्वसनीयता और साध्यता। साथियों राइट आंसर बताना है इसमें, राइट आंसर बताइए आप, इसका सही आंसर क्या रहेगा? मित्रों इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा वस्तुनिष्ठता और विश्वसनीयता। दोनों ही विकल्प इसके सही माने गए थे, प्रथम और तृतीय विकल्प। क्यों, किस आधार पर माने गए थे? क्योंकि अलग-अलग परीक्षक यहाँ पर कॉपी चेक कर रहे हैं और परिणाम समान आ रहा है, तो मतलब वो विश्वसनीय है। और यहाँ पर अंक बिल्कुल ही समान हो रहे हैं, अंकों की बात कर दी गई है, इसलिए ये वस्तुनिष्ठ भी है। इसलिए प्रथम और तृतीय दोनों ही विकल्प इसमें सही माने गए थे। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन देखेंगे। निम्न में से वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्नों की सीमा है कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन हैं उनकी क्या सीमा है, आपको बताना है। ये इसमें अनुमान लगा सकते हैं आसानी से। निर्माण में कठिनाई होती है, जटिल प्रक्रियाओं को न माप सकना और उपरोक्त सभी। तो साथियों राइट आंसर बताइए कि कौन सी विशेषता वस्तुनिष्ठ, मतलब कौन सी वस्तुनिष्ठ प्रकार के जो प्रश्न हैं उनकी सीमा के अंतर्गत आता है। तो साथियों और इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी। ये सभी चीजें वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्नों जो होते हैं उनकी सीमा के दो या दोष के दो कि इनमें अनुमान लगा सकते हैं। निर्माण में कठिनाई आती है क्योंकि पेपर बड़ा बनता है, जटिल प्रक्रियाओं को ये माप नहीं सकते, इसलिए चौथा विकल्प आपका सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार, गणित वह भाषा है जिससे परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है। यह कथन किसका है? वेरी इंपॉर्टेंट कथन है साथियों। रीट के एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, अदर स्टेट के जो एग्जाम है टेट वाले उसमें भी गणित शिक्षण के अंतर्गत ये क्वेश्चन आ चुका है। तो आपके वापस Reet 2020-21 के अंतर्गत ये प्रश्न आ सकता है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लीजिए इसको कि गणित वह भाषा है जिससे परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया। यह कथन किसका है? गैलीलियो, रसेल, प्लेटो और हैमिल्टन। तो साथियों उपरोक्त कथन है ये गैलीलियो का। किसका कथन है मित्रों? ये गैलीलियो का। प्रथम विकल्प आपका इसमें सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच, छात्रों में अनेक प्रकार की सूचनाएं प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? जांच सूची का, प्रश्नावली का, रेटिंग स्केल का और स्तर माप का। तो देखिए अनेक प्रकार की सूचनाएं छात्रों से एकत्रित करनी है तो वहां पर प्रश्नावली विधि का उपयोग किया जाता है। प्रश्नावली का मतलब क्या होता है कि ये एक प्रश्न पुस्तिका होती है कागज की, जिसको किसी माध्यम से छात्र के घर पर भेजा जाता है। फिर उसमें अनेक प्रकार के प्रश्न होते हैं जिनका जवाब छात्र को देना होता है। इससे उसके अनेक प्रकार की सूचनाएं प्राप्त हो जाती है। तो आपका सेकंड विकल्प इसमें सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः पे चलते हैं। गणित शिक्षण में व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन किया जाना चाहिए, कब किया जाना चाहिए? राइट आंसर बताइए। निदानात्मक परीक्षण से पहले, सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण से पहले, सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण के बाद और कभी भी कर लेना चाहिए। तो साथियों राइट आंसर बताइए प्रश्न नंबर छः में। साथियों पूरा ध्यान यहाँ पर रखना है आपको। प्रश्न क्या पूछ रहे हैं आपसे? व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन। तो पहले तो आप यहाँ पर सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण करोगे, फिर उसके बाद में व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण करोगे। मतलब पहले तो सभी की समस्याओं का समाधान करोगे और फिर भी कोई बच्चा रह जाता है तो फिर उसको व्यक्तिगत रूप से आप उसकी समस्याओं का समाधान कर सकते हो। इसलिए तीसरा विकल्प यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न छः में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात, खेल विधि के जन्मदाता हैं फ्रोबेल, डाल्टन, मोंटेसरी और सिगमंड फ्रायड। तो मित्रों आपके दिमाग में आया होगा कि खेल विधि के जन्मदाता तो हेनरी कोल्डवेल कुक, ठीक है, ऐसा आया होगा बिल्कुल आपके दिमाग में, लेकिन कुक ऑप्शन में नहीं है ना, तो फिर आप वहां पर फ्रोबेल करोगे, क्योंकि फ्रोबेल ने अपनी शिक्षण विधि किंडरगार्टन के अंतर्गत खेल विधि का प्रयोग किया था, इसलिए आपका प्रथम विकल्प यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न संख्या सात में। अगला प्रश्न संख्या आठ, रेखागणित शिक्षण की उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? कि बच्चों को रेखागणित शिक्षण पढ़ाना है आपको और यूपीएस स्तर है तो कौन सी विधि बेस्ट रहेगी? विश्लेषण विधि, प्रदर्शन विधि, आगमन विधि और संश्लेषण विधि। तो साथियों राइट आंसर बताइए प्रश्न संख्या आठ में, रेखा गणित शिक्षण की यूपीएस स्तर पर टीचिंग की बेस्ट मेथड कौन सी है? तो साथियों इसका राइट आंसर है विश्लेषण विधि। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न संख्या आठ में। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सी ऐसे क्वेश्चन है जो आपके सीधे तौर पर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो होगा क्या कि जब एग्जाम दे के आओगे तो मैं गिनाऊंगा आप सभी लोगों को कि कितने क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से जो मैंने डाल रखे हैं उसमें से कितने क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ रखे, मैं आपको गिनाने वाला हूं साथियों, इसलिए प्रश्नों को पूरा देखा करो, मैं बार बार कहता हूं। नेक्स्ट प्रश्न संख्या नौ देखेंगे।
गणित की प्रकृति है, यह तार्किक विषय है, यह कठिन विषय है, यह आलंकारिक विषय है और यह औसत विद्यार्थियों के लिए नहीं है। तो साथियों गणित की प्रकृति क्या है? इसका राइट आंसर है कि यह एक तार्किक सब्जेक्ट है। ठीक है, इसमें तर्क दे सकते हो आप, किसी भी चीज का आप आंसर जब देते हो तो उसका एक तर्क होता है कि इस आधार पर इसका आंसर ये रहेगा। तो प्रथम विकल्प सही है। ऐसा नहीं है कि ये कठिन है, आलंकारिक है, औसत विद्यार्थियों के लिए नहीं है, ये तो नेगेटिव बातें हैं इसके लिए साथियों, इसलिए आपका ये प्रथम विकल्प ही यहाँ सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस, दसवां प्रश्न है मित्रों, जल जीवशाला में रखे गए हरे जलीय पौधे विज्ञान शिक्षण में किस प्रकार उपयोगी है? ये जीवशाला का सौंदर्य बढ़ाने के लिए, जलीय जीवों को ऑक्सीजन व भोजन उपलब्ध कराने के लिए, छात्रों को विज्ञान शिक्षण के प्रति रुचि जागृत करने के लिए और उपरोक्त सभी। तो साथियों राइट आंसर बताइए कि जो जल जीवशाला होती है उसमें हरे जलीय पौधे क्यों रखे जाते हैं? साथियों इसका सही आंसर है जलीय जीवों को ऑक्सीजन व भोजन उपलब्ध कराने के लिए। ऐसा नहीं है कि सौंदर्य बढ़ाने के लिए वो पौधे रखे जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है साथियों, ताकि जो जल में रहने वाले जो जीव हैं उनको ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में मिले, उनको भोजन उपलब्ध हो जाए, इसलिए ही पौधे उसमें रखे जाते हैं। इसलिए सेकंड विकल्प आपका सही है। तो देखिए यहाँ पर चौथा विकल्प आप नहीं कह सकते हो क्योंकि यहाँ पर जीवशाला का सौंदर्य बढ़ाने के लिए वो पौधे नहीं रखते हैं, इसलिए प्रथम विकल्प गलत है, तो चौथा भी गलत है। और फिर यहाँ पर आपका दूसरा और तीसरे विकल्प में बेस्ट का चयन करना है, तो बेस्ट आपका सेकंड विकल्प है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर ग्यारह, विज्ञान शिक्षण में मांसपेशियों, गतिवाही कौशल व आंगिक गतियों की आवश्यकता संबंध है। भावात्मक संबंध से, क्रियात्मक संबंध से, ज्ञानात्मक संबंध से और इनमें से सभी। तो मित्रों राइट आंसर बताइए, पूरा ध्यान यहाँ पर रखिए, इसका राइट आंसर क्या रहेगा कि मांसपेशियां, गतिवाही कौशल, आंगिक गतियां, इनका संबंध किससे है? ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक या सभी। तो साथियों इसका राइट आंसर है क्रियात्मक संबंध से है। किससे है? क्रियात्मक। दूसरा विकल्प आपका इसमें सही है। क्रियात्मक मतलब क्रिया किसमें की जाती है? देखिए ज्ञान का संबंध तो मस्तिष्क से होता है, या मांसपेशियों का संबंध फिर यहाँ पर किससे हो जाएगा? क्रियात्मक से। और जो अपनी भावनात्मक संबंध है वो भावात्मक से रहता है साथियों, हृदय से रहता है। तो सेकंड विकल्प आपका इसमें सही है प्रश्न संख्या ग्यारह में। मुझे पता है ध्यान इधर उधर जा रहा है आप लोगों का, आप सही आंसर नहीं बता पा रहे हो, वो अलग चीज़ है, लेकिन है क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं वापस रिपीट करता हूँ। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बारह, गणित शिक्षण से बालकों में निम्न में से किस क्षमता का अधिक विकास होता है? सामाजिकता, तर्कशीलता, विचार शक्ति और व्यावहारिकता। तो साथियों देखिए, गणित शिक्षण मेन रूप से बालकों में तर्कशीलता का विकास करती है। किसका? तर्कशीलता का। तर्क यह इसमें ज़्यादा दिए जाते हैं। तो सेकंड विकल्प आपका इसमें सही है प्रश्न संख्या ट्वेल्थ में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेरह देखेंगे साथियों, आपके तेरहवां क्वेश्चन आता है, प्रस्तावना के संदर्भ में सही तथ्य कौन सा है? कि ये पूर्व ज्ञान पर आधारित होती है, ये विद्यार्थियों के स्तर के अनुरूप होती है, ये उद्देश्य कथन से संबंधित है और उपरोक्त सभी। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा, राइट आंसर बताइए इसका राइट आंसर साथियों, चौथा विकल्प इसका सही रहेगा कि ये प्रस्तावना के संदर्भ में सही तथ्य है। ये पूर्व ज्ञान पर भी आधारित होती है, विद्यार्थियों के स्तर के अनुरूप भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कक्षा एक का तो विद्यार्थी है, कक्षा दो तीन का विद्यार्थी है और डायरेक्ट आप उससे प्रस्तावना किससे संबंधित करवा रहे हो, आधुनिक क्रांति की, तो क्या वो निकाल पाएंगे? नहीं निकाल पाएंगे। उद्देश्य कथन से भी संबंधित होती है, तो चौथा विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह, किसने कहा कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? तो ये परिभाषाएं तो वेरी इंपॉर्टेंट है भाई साहब, इनको लिख लिया करो, अगर याद नहीं है, आपके पास लिखी हुई नहीं है तो लिख लिया करो। हर्बर्ट, पेस्टोलॉजी, बेंजामिन पेरिक और यंग। तो साथियों उपरोक्त परिभाषा बेंजामिन पेरिक के द्वारा कही गई है। तीसरा विकल्प आपका इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या चौदह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह और आज का अंतिम प्रश्न देखेंगे साथियों, लेकिन कमेंट करके जरूर जाए कि कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, टेस्ट पेपर कैसा लगा, किसी भी प्रश्न पर कंफ्यूजन हो तो वो भी जरूर बताएं हमें। तो आज का अंतिम प्रश्न नंबर पंद्रह, समाज में व्याप्त अंधविश्वास का निवारण संभव है विषयों के सह संबंध से, सांस्कृतिक उद्देश्य से, जीविकोपार्जन उद्देश्य से और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से। तो साथियों जो समाज में व्याप्त अंधविश्वास है, तो अंधविश्वास तो भाई साहब किससे मिटेगा? वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही मिटेगा, स्वाभाविक सी चीज है, इसलिए चौथा विकल्प इसका सही है। तो ये आज के पंद्रह क्वेश्चन थे साथियों, कल वापस आपके टेस्ट आ जाएगा और रीट भर्ती कभी भी आ सकती है, ऐसा नहीं है। आप कई लोग बोलते हैं कि जुलाई वगैरह में होगी, तो भाई साहब जो तैयारी करने वाला बंदा है वो ऐसी सोच कभी भी नहीं रखता है, और जिसको सिलेक्शन लेना ही नहीं है वो तो भटकाने का काम करते हैं, खुद भी भटकते हैं, दूसरों को भी भटकाते हैं। तो आपको अगर सही दिशा में काम करना है, लगातार तैयारी जारी रखें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी कर दिया करो।